Hello friends, welcome to Study Focus. आज है 18 अप्रैल 2020 और आज हम डिस्कस करेंगे 18 अप्रैल का द हिंदू न्यूज़पेपर। अगर आप फर्स्ट टाइम हमारे यूट्यूब चैनल पे आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और जब भी सब्सक्राइब करें बेल बटन को जरूर प्रेस करें ताकि वीडियोस के रेगुलर नोटिफिकेशन आपको रेगुलरली मिलते रहें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का न्यूज़ एनालिसिस। आज की पहली न्यूज़ है RBI to pump in 1 lakh crore rupees और ज़्यादातर फंड NBFC, NABARD और SIDBI को दिए जाएंगे आरबीआई के इस पैकेज के द्वारा। आरबीआई की तरफ से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई जिसमें आरबीआई के गवर्नर शक्तिकांत दास के द्वारा ये बताया गया कि लिक्विडिटी मेजर्स को इंक्रीज़ करने के लिए कुछ कदम उठाए जा रहे हैं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा, जिससे कि फाइनेंशियल स्ट्रेस की जो कंडीशन अभी पूरी इकॉनमी में बनी हुई है उसको थोड़ा ईज़ किया जा सके, उसमें उस स्ट्रेस को थोड़ा कम किया जा सके और क्रेडिट फ्लो यानी कि मनी का जो फ्लो है अलग-अलग सेक्टर्स के लिए उसको बढ़ाया जा सके। और इसके लिए इंटरेस्ट रेट को कम करने की बात भी आगे की जा सकती है, ऐसा उनके द्वारा इंडिकेशन दिया गया। तो एक तरह से एक दोबारा से एक पैकेज देने की कोशिश की गई है पूरी इकॉनमी को, सो that जो अभी लिक्विडिटी की कंडीशन इतने इकोनॉमिक स्लो डाउन के टाइम चल रही है उसको टैकल किया जा सके। अब लिक्विडिटी कुछ इन्फ्यूज़ की जाएगी यानी कि मार्केट में लिक्विडिटी बढ़ाई जाएगी और कितने तक की लिक्विडिटी इस बार आरबीआई ने बढ़ाने की कोशिश की है। ये लिक्विडिटी का जो अमाउंट है वो है करीब 1 लाख करोड़ रुपए, जिसमें से 50,000 करोड़ रुपए यानी कि आधी रकम NBFCs को दिए जाएंगे। NBFCs यानी नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज, ये वो कंपनीज होती हैं जो बैंकों की तरह काम करती हैं लेकिन banking licence proper full fledge banking की तरह ये काम नहीं करती। NBFC फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं जो कंपनी एक्ट के अंदर रजिस्टर्ड है। NBFC non banking financial companies जो कि कंपनी एक्ट 1956 के अंडर रजिस्टर्ड हैं और जो लोन बिजनेस के रिलेटेड लोन्स को देने, एडवांस को देने में इन्वॉल्व है। इसका जो मेजर काम है वो लोन्स एडवांस में है। इसके अलावा acquisition of share, stock, bonds, debenture, securities जो भी गवर्नमेंट या लोकल अथॉरिटी या कोई मार्केट इशू करता है उनमें NBFC पैसा लगा सकती हैं, यानी कि उन ऐसे एंटिटीज़ को NBFC लोन प्रोवाइड कर सकती हैं, यानी कि मेनली लोन और एडवांसेस देने का काम NBFC के द्वारा किया जाता है। मतलब NBFC का मेजर काम रिसीविंग डिपॉजिट्स का है। ये इंडिविजुअल या एंटिटीज से डिपॉजिट्स लेके उनको डिपॉजिट अपने पास रखती है और उनको अलग-अलग स्कीम्स में डिपॉजिट आगे जाके करती है। और ये जो डिपॉजिट लोगों के द्वारा लिए जाते हैं ये लमसम में भी लिए जा सकते हैं या फिर अलग-अलग इंस्टॉलमेंट में लिए जा सकते हैं। अब NBFC इन्वेस्टमेंट करके अपना प्रॉफिट कमाती है और उसके अकॉर्डिंग ही जो भी डिपॉजिटर होते हैं एन बी एफ सीज़ में उनको इंटरेस्ट पेमेंट करती है। अब एन बी एफ सीज़ और बैंकों में क्या फ़र्क है? N B F C can't accept demand deposit. Individual से जैसे कि बैंकों में लोग जाकर अपना डिपॉजिट कर सकते हैं और जब चाहे पैसे निकाल सकते हैं, ऐसी सुविधा ये जो सर्विस है, ये फैसिलिटी है NBFC अवेलेबल नहीं करवाती। तो N B F C can't accept demand deposits. And N B F C इसके अलावा पेमेंट और सेटलमेंट सिस्टम में भी ए, कोई अपना रोल प्ले नहीं करते। N B F C are not part of payment and settlement system. और इसके साथ ही साथ N B F C can't raise cheques, cheque N B F Cs issue नहीं कर सकते। और बैंकों में जो डिपॉजिट इंश्योरेंस फैसिलिटी होती है, जैसे जो पहले एक लाख थी और अब पाँच लाख कर दी गई है, ये जो फैसिलिटी है ये NBFC के डिपॉजिट में अवेलेबल नहीं है। तो ये डिफरेंस है कुछ एन बी एफ सीज़ और बैंकों में। तो एन बी एफ सीज़ में कैश का जो लिक्विडिटी का जो प्रॉब्लम था बहुत टाइम से चल रहा था, तो उस लिक्विडिटी के प्रॉब्लम को थोड़ा रिलैक्स करने के लिए पचास हज़ार करोड़ इस पैकेज से एन बी एफ सीज़ को दिए जाएंगे। और ये जो NBFC में इन्वेस्टमेंट है पचास हज़ार करोड़, ये बैंकों के थ्रू दिए जाएंगे। बैंकों के द्वारा इतनी अमाउंट का इन्वेस्टमेंट एन बी एफ सीज़ के कॉरपोरेट बैंक में किया जाएगा। इसके अलावा RBI will extend another fifty thousand crore to refinance agencies. NBFCs को पचास हज़ार करोड़ रुपए दिया जाएगा। इसके साथ ही साथ पचास हज़ार करोड़ का अमाउंट रीफाइनेंसिंग एजेंसीज के लिए भी रखा गया है। रीफाइनेंसिंग एजेंसीज में है NABARD, SIDBI और नेशनल हाउसिंग बैंक। NABARD के द्वारा जो एग्रीकल्चर रिलेटेड एंटरप्राइजेज हैं या एग्रीकल्चर रिलेटेड जो भी एक्टिविटीज़ होती है उनको पैसा दिया जाता है। SIDBI के द्वारा स्मॉल स्केल की जो इंडस्ट्रीज़ है उसको पैसा दिया जाता है और नेशनल हाउसिंग बैंक के द्वारा हाउसिंग रिलेटेड जो भी काम चलते हैं उन प्रोजेक्ट्स को, उनसे रिलेटेड कामों को पैसा दिया जाता है। तो तीन सेक्टर को कवर करने की कोशिश की आरबीआई ने इनके द्वारा, नेशनल हाउसिंग बैंक, SIDBI और NABARD को पचास हज़ार करोड़ रुपए। इसके साथ स्टेट्स को लोन रेस करने की जो फैसिलिटी है आरबीआई के थ्रू, वो इंक्रीज, उसकी लिमिट इंक्रीज कर दिया है। और वो पर्टिकुलर जो फैसिलिटी है उसका नाम है ways and means advance. Ways and means advance के थ्रू सेंट्रल और स्टेट दोनों आरबीआई से पैसा उधार पे ले सकते हैं, बोरो कर सकते हैं और इस लिमिट को सिक्सटी परसेंट तक बढ़ा दिया गया है। Ways and means advance, it is a facility for both centre and state to borrow from RBI. RBI से उधार लेने की एक फैसिलिटी है और ये जो बोरोइंग होती है ये प्योरली किसी पर्टिकुलर टाइम के लिए होती हैं, किसी एक पर्टिकुलर क्राइसिस की कंडीशन को एक टेम्प्रेरी टाइम के लिए होती हैं, ताकि स्टेट्स और सेंटर अपने जो रिसीट और एक्सपेंडिचर है उन खर्चों को चला सके। इसका जो मेजर कारण है वेज और मीन्स एडवांस के थ्रू सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट को उधार देने की बात आरबीआई ने की है, इसका मेजर कारण है कि अभी की करंट इकोनॉमी की जो कंडीशन है वो बहुत ज़्यादा मैस टाइप की बनी हुई है, यानी कि इकोनॉमिक आउटपुट ऑलमोस्ट ज़ीरो हो गया है, बहुत ही कम हो गया है इस समय। और Lockdown के कारण जो कंपनीज़ के जो प्रॉफिट मार्जिन है वो भी कम हो रहे हैं, जिसके कारण बिलिंग और रेवेन्यू अगर कंपनी का कम होता है तो उससे स्टेट्स, स्टेट गवर्नमेंट के जो रेवेन्यू में भी फ़र्क पड़, पड़ता है, क्योंकि जीएसटी अगर कंपनी सबमिट नहीं करेंगी, डिपॉजिट नहीं करेंगी जीएसटी, तो गवर्नमेंट की आमदनी भी कहीं ना कहीं कम हो गई है। तो इसके कारण गवर्नमेंट के पास जो पैसा आता है वो बहुत कम हो गया है। उसके कारण गवर्नमेंट के जो रेगुलर खर्चे हैं उनको मीट आउट करने के लिए और कोविड नाइन्टीन के पेंडेमिक को टैकल करने के लिए और साथ में जो भी माइग्रेंट वर्कर्स हैं या जितने भी पुअरेस्ट ऑफ द पुअर लोग हैं जिनको रेगुलरली जिनका ख्याल रखने की ज़रूरत है इस समय, बिकॉज लोगों के पास काम नहीं है और काम और कुछ ऐसे बहुत बड़ा पॉपुलेशन ऐसा है जिनके पास काम के साथ साथ दिन का खाना भी नहीं है, तो उन लोगों को खाने की सुविधा और medical minimum medical facility available करवाने के लिए कम से कम स्टेट्स के द्वारा खर्चा किया जाना चाहिए। उस खर्चे के लिए भी पैसे की ज़रूरत है, इसलिए आरबीआई ने स्टेट्स को थोड़ा रिलैक्सेशन दिया है। अब ये सारी चीज़ों के बाद स्टेट्स मेजरली जो ये पैसा है उसको कोरोना वायरस से रिलेटेड जो भी एक्सपेंडिचर होने हैं उन पे खर्च करेगा। इसके द्वारा Testing Kits परचेज़ की जाएंगी, पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट्स और वेंटिलेटर परचेज़ किए जा सकते हैं, हेल्थ केयर मेडिकल फैसिलिटीज़ को बढ़ाया जा सकता है और पुअर लोगों के लिए फूड, शेल्टर और रिलीफ से रिलेटेड जो भी एक्टिविटीज़ है वो की जा सकती हैं। इस रिलीफ पैकेज को इम्प्लीमेंट करने के लिए आरबीआई ने एक मैकेनिज्म स्टार्ट किया है, एक टूल इन्वेंट किया है जिसका नाम है targeted long term repo operation. Repo rate एक ऐसा रेट होता है जिसके through central bank commercial bank को लेंड कर सकता है money in case of any shortfall of fund. थोड़े टाइम के लिए, महीने, एक महीने या तीन महीने के लिए आरबीआई के द्वारा जो लेंडिंग की जाती है, या कहें कि कमर्शियल बैंक आरबीआई से पैसा उधार ले सकता है जिस रेट पे, वो रेपो रेट कहलाता है। अब ये जो मैकेनिज्म है ये targeted long term repo operation है, ये एक टूल है जो कि लिक्विडिटी को बढ़ाने के लिए यूज़ किया जाएगा इस कंडीशन में, और इसके द्वारा जो पैसा उधार लिया जाएगा बैंकों के थ्रू वो कॉरपोरेट बॉन्ड मार्केट में इन्वेस्ट किया जाएगा। तो यानी कि ये जो टारगेटेड है ये लॉन्ग टर्म के लिए रेपो रेट होगा, केवल 28 दिन या एक महीना तीन महीने के लिए आरबीआई से बैंक लोन नहीं लेंगे, ये लॉन्ग टर्म के लिए लोन लेंगे। ये जो लॉन्ग टर्म है ये कम से कम एक साल और एक साल से लेके तीन साल का टाइम पीरियड डिफाइन किया गया है, इसलिए इसको लॉन्ग टर्म बोला गया है। Repo rate operation, repo operation इसलिए बोला गया है बिकॉज ये रेपो रेट पर लोन दिया जाएगा इन बैंकों को और ये टारगेटेड रहेगा क्योंकि ये कॉरपोरेट बॉन्ड मार्केट को बूस्ट करने के लिए स्टार्ट किया जाना है, इसीलिए इसको targeted long term repo operation बोला जा रहा है, जिससे लिक्विडिटी बढ़ाई जा सकेगी।
अब इस पूरी प्रोसेस से फ़ायदा कुछ सेक्टरों को हो सकता है, जिससे कि कुछ सेक्टरों में जो क्रेडिट फ्लो है, जो पैसों की कमी हो रही है, वो कमी कम हो सके और वहाँ पर पैसा पहुँच सके। तो ये बात की हमने आरबीआई के रिलीफ पैकेज के बारे में, Targeted Long Term Repo Operation के बारे में और स्टेट्स के द्वारा जो क्रेडिट रेज किया जाता है, वेज एंड मीन्स एडवांस। ये इतने टॉपिक्स डिस्कस कर लिए हमने। सेकंड न्यूज़ है post lockdown India's infection growth rate has slowed down. अब मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ का ऐसा कहना है कि Lockdown के बाद जो इंडिया का इन्फेक्शन ग्रोथ रेट है, जिस तेज़ी से ये कोरोना वायरस का प्रॉब्लम बढ़ रहा था, वो तेज़ी कम हुई है, यानी कि ग्रोथ रेट कम हुआ है। Lockdown बढ़ाने से पहले जो रेट था वो हर तीसरे दिन डबल हो रहे थे। अगर हम 25 मार्च की बात करें, 25 मार्च को 21 दिन का Lockdown इम्प्लीमेंट किया गया था और उस समय इंडिया में हर तीसरे दिन पे डबल हो रहे थे केसेस, और अभी के टाइम में ये करीब छः, छः दिन से ज़्यादा, छः से सात दिन में डबल हो रहे हैं, यानी कि जो इन्फेक्शन बढ़ने का ग्रोथ है वो कम होता हुआ देखा गया है, ऐसा हेल्थ मिनिस्ट्री के द्वारा कहा गया। और यहाँ पर एक ग्राफ दिया गया है कि कितने टाइम में क्या रेट है ग्रोथ का अलग-अलग कंट्रीज़ में, कंट्रीज़ का कंपैरिजन किया गया है। सबसे टॉप पे है इस वक्त, इस समय सबसे टॉप पे है यूएसए, यानी यूएसए में सबसे तेज़ी से ये जो केसेस हैं वो ग्रो कर रहे हैं। आज के टाइम भी यूएसए नंबर वन पे है, सेकंड पे है स्पेन, तीसरे नंबर पे इटली और चौथे नंबर पे चाइना। इंडिया का नंबर यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये जो रेड लाइन है वो इंडिया को इंडिकेट कर रही है। इंडिया का ग्रोथ रेट अभी काफ़ी कम है इन कंट्रीज़ से, कम से कम यूएसए, स्पेन, इटली और चाइना से काफ़ी कम देखने को मिला है। और इंडिया में अभी ग्रोथ रेट जो डबल होने का टाइम पीरियड है वो छः दिन से ज़्यादा हो गया है। नेक्स्ट न्यूज़ है minus Minor forest produce in exemption list. अब मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के द्वारा Minor forest Produce को भी Lockdown की जो स्ट्रिक्ट गाइडलाइंस है उससे हटा के एग्जेम्पशन लिस्ट में डाल दिया गया है। अभी हम देख लेते हैं Minor forest Produce क्या होते हैं। ये नॉन टिम्बर आइटम्स होते हैं, जैसा bamboo, roots, seeds, fruits, flowers and plants. Minus, minor forest produce mainly forest में प्रोड्यूस होते हैं और ये नॉन टिम्बर आइटम्स होते हैं, इसलिए इनको Minor forest Produce बोला जाता है। Minor forest produce non timber forest produce होते हैं जो कि प्लांट ओरिजिन के होते हैं। इनमें कुछ एग्जाम्पल हैं bamboo, brushwood, stumps, canes, tusser, cocoon, honey wax, tendu leaves, lac, medicinal plant और मेडिसिनल हर्ब्स, रूट्स एटसेट्रा। तो ये जो एग्जाम्पल है ये Minor forest Produce के एग्जाम्पल हैं। और Minor forest Produce को डिफाइन किया गया है फॉरेस्ट एक्ट 1927 में। और ये जो प्रोड्यूस है ये इम्पॉर्टेंट क्यों है, इनको एग्जेम्पशन लिस्ट में क्यों डाला गया है, क्योंकि ये मेजर सोर्स हैं लाइवलीहुड का ट्राइबल लोगों के लिए। जो भी ट्राइबल्स लोग जंगलों में या जंगलों के आसपास के एरिया में रहते हैं उनका सोर्स ऑफ लाइवलीहुड है। उसी इन्हीं फॉरेस्ट प्रोड्यूस को बेचकर ये लोग थोड़ा बहुत पैसा कमा पाते हैं, इसलिए लाइवलीहुड के लिए ये ईजी करना ज़रूरी था उनको, उनके सर्वाइवर के लिए। और ये जो ट्राइबल लोग हैं ये poorest of the poor section of society में आते हैं और इनका Minor forest Produce का इम्पोर्टेंस इन लोगों के सोसाइटी के लिए बहुत ही ज़्यादा हाई है, because tribal लोगों के करीब हंड्रेड मिलियंस लोग Minor forest Produce से रिलेटेड एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व हैं। इन्हीं प्रोडक्ट से इनको फूड मिलता है, उन, इनके जानवरों को फॉडर मिलता है, फॉरेस्ट में ही ये लोग रहते हैं और मेडिसिन और अपनी अदर इनकम से रिलेटेड एक्टिविटीज़ के लिए भी फॉरेस्ट पे ही डिपेंड करते हैं। इसलिए फॉरेस्ट के जो प्रोड्यूस हैं वो उनके पूरी लाइफ के लिए, उनकी लाइवलीहुड के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Tribal derive 20 to 40% of their annual income from these forest products और इसीलिए इनका जो इकोनॉमिक एक्टिविटी है वो रुकने से उनके सर्वाइवल पर बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ सकता है। इन फॉरेस्ट प्रोड्यूस के कलेक्शन, प्रोसेसिंग और हार्वेस्टिंग में ट्राइबल वुमेन बहुत ज़्यादा लेवल पर इन्वॉल्व रहती हैं, इसलिए इन फॉरेस्ट प्रोड्यूस को ट्राइबल वुमेन एम्पावरमेंट का भी एक बड़ा टूल माना जाता है। इसके अलावा ट्राइबल्स लोगों के ट्राइबल लोगों के लिए जॉब की जो अपॉर्चुनिटी है वो इस सेक्टर में बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व है, इसलिए Minor forest Produce का जो पूरा सेक्टर है वो ट्राइबल्स के अपलिफ्टमेंट और उनके लाइवलीहुड के लिए इंपॉर्टेंट है और इसी कारण से इसको एग्जेम्पशन लिस्ट में डाला गया है। नेक्स्ट न्यूज़ है new indigenous kit may soon accelerate testing. अब हेल्थ मिनिस्टर के द्वारा ये बात बताई गई है कि एक इंस्टीट्यूट है त्रिवेंद्रम में जिसका नाम है Shri Chitra Thirunal institute for medical science and technology. इस इंस्टीट्यूट के द्वारा एक कोविड नाइन्टीन Testing Kit बनाई गई है। ये इंस्टीट्यूट नेशनल इंपॉर्टेंस का इंस्टीट्यूट है और ये जो किट है ये बहुत ही कम रेट पे, एट वेरी लो कॉस्ट, दो घंटे के अंदर अंदर ये किट बता सकती है कि किसी पर्टिकुलर पर्सन को कोविड नाइन्टीन है कि नहीं, एक सैंपल की टेस्ट करके। तो एक इसकी इफेक्टिवनेस भी काफ़ी हाई बताई जा रही है। ये जो रिसर्च लेबोरेटरी है ये department of science and technology के द्वारा फंड की जाती है और इसने डेवलप किया एक rapid diagnostic test, rapid diagnostic test that can potentially speed up testing of batch of suspected COVID-19 samples by 15 times, मतलब 15 गुना तेजी से ये आइडेंटिफाई कर सकती है कि किसी को कोविड नाइन्टीन है कि नहीं, सैंपल कोविड नाइन्टीन फ्री है या नहीं, और कॉस्ट करीब टू थर्ड कम किया जा सकता है इस किट से। ये जो किट है इसको अभी Indian Council of Medical Research की तरफ से फॉर्मल अप्रूवल नहीं मिला है और Central Drug Standard Organisation Control Organisation की तरफ से फाइनल अप्रूवल नहीं मिला है। तो पहले आईसीएमआर की तरफ से अप्रूवल मिलना है, उसके बाद ही इसको मैन्युफैक्चर करने का जो लाइसेंस है वो Central Drug Standard Control Organisation provide करता है। ये दोनों ही ऑर्गेनाइजेशन हेल्थ मिनिस्ट्री के अंतर्गत काम करते हैं। ये जो टेस्ट है ये इसका नाम इंपॉर्टेंट है, rapid reverse transcriptase polymerase chain reaction test. ये जो टेस्ट जो डेवलप किया गया, ये जो टेस्ट डेवलप किया गया है इस इंस्टीट्यूट के द्वारा, इसको बोलते हैं rapid reverse transcriptase polymerase chain reaction test, और जो कि गोल्ड स्टैंडर्ड माना जाता है वायरस डिटेक्ट करने के लिए। इस टेस्ट में आरएनए को एक्सट्रैक्ट किया जाता है सैंपल से, पेशेंट के थ्रोट और नोज से सैंपल कलेक्ट किया जाएगा और उस सैंपल से आरएनए को एक्सट्रैक्ट किया जाएगा, उसको कन्वर्ट किया जाएगा डीएनए में। और आरएनए पहले तो सैंपल लिया, उससे आरएनए एक्सट्रैक्ट किया और then will convert it to DNA, DNA में कन्वर्ट किया जाएगा। उसके बाद उस डीएनए की जांच की जाएगी और उसके बाद ये पता लगाया जा सकेगा कि जो कोविड नाइन्टीन का वायरस है जिसका नाम है SARS CoV two, SARS C O V two, ये जो वायरस है उस सैंपल में है कि नहीं। और ये जो पूरी प्रोसेस है वो दो घंटे के भीतर की जा सकती है। तो इतना रैपिड जो टेस्ट है इसकी हेल्प से बहुत तेज़ी से पेशेंट्स को चेक किया जा सकता है। इसकी जो इफ़ेक्टिवनेस है वो हंड्रेड परसेंट मानी जा रही है। कुछ टेस्ट किए गए थे अलाफुज़ा, जो नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी की एक ब्रांच है अलाफुज़ा केरला में, वहाँ पर इसकी टेस्टिंग की जा चुकी है और करीब करीब हंड्रेड परसेंट इसकी जो इफेक्टिवनेस है वो देखने को मिली है कोविड नाइन्टीन के सैंपल्स में और नॉन कोविड नाइन्टीन सैंपल्स में भी। अब नेक्स्ट न्यूज़ है, wildlife photographs will add to relief fund. Kerala के अवार्ड विनिंग फोटोग्राफर के द्वारा वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफ्स को ऑनलाइन बेचकर जो पैसा इकट्ठा किया गया उसे रिलीफ फंड में डोनेट किया गया है। तो यहाँ पर एक इनका नाम है बेनी अजंता, इनके द्वारा पैसे कलेक्ट किया गया और दो फंड में कोविड नाइन्टीन के रिलीफ वर्क के लिए डोनेट किया गया। एक तो chief minister distress relief fund Kerala में और दूसरा prime minister's national relief fund. तो इसमें हमारे लिए prime minister national relief fund important है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, इसके बारे में हम देख लेते हैं। Prime minister national relief fund, ये फंड जनवरी 1948 में एस्टेब्लिश किया गया था Prime minister national relief fund का यूज़ उन लोगों के रिलीफ वर्क के लिए किया जाता है जो नेचुरल या मैनमेड डिजास्टर से अफेक्ट होते हैं, प्रभावित होते हैं। नेचुरल डिजास्टर जैसे कि फ्लड, बाढ़ आना, साइक्लोन आना या भूकंप आना, और मैनमेड डिजास्टर जैसे कि मेजर एक्सीडेंट के टाइम, एसिड अटैक के टाइम या फिर रॉयट्स के टाइम। तो अगर इनसे जो लोग और फैमिली इफेक्ट होती है तो उन लोगों और फैमिलीज़ के सपोर्ट और रिलीफ वर्क के लिए prime minister national relief fund से पैसा यूज़ किया जाता है। इस फंड के द्वारा जो पैसा है स्पेशल मेडिकल इमरजेंसी में भी यूज़ किया जा सकता है, जैसे कि कैंसर, किडनी ट्रांसप्लांटेशन और हार्ट सर्जरी के दौरान अगर लोगों को ज़रूरत है तो प्राइम मिनिस्टर के द्वारा ये पैसा दिया जा सकता है। तो ये जनवरी 1948 में स्टार्ट किया गया था रिलीफ देने के लिए इमरजेंसी की कंडीशन में। नेक्स्ट न्यूज़ है China's economy in worst downturn since nineteen sixties. China की जो इकॉनमी है वो मार्च क्वार्टर में उसके जो डेटा है उसके अकॉर्डिंग इस समय चाइना की इकॉनमी 6.8% से कम हुई है और रिटेल जो सेल है वो करीब 19% कम हुई है। और ये पहली बार देखा गया है नाइनटीन सिक्सटीज़ के बाद चाइना की इकॉनमी इतने बड़े कॉन्ट्रैक्शन मोड में गई है। नाइनटीन सिक्सटीज़ में वो टाइम था जब चाइना की इकॉनमी पहली बार इकोनॉमी उसकी इतनी डाउन थी और उसके बाद अब 2020 के समय ये देखने को मिला है। अब 2020 में तो हमें मालूम है कि कोविड नाइन्टीन के कारण जो इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज़ है वो ऑल ओवर वर्ल्ड बहुत कम हो गई है। चाइना में स्टार्ट हुआ था कोविड नाइन्टीन और चाइना ही एपिसेंटर रहा है इससे पहले कोविड नाइन्टीन का, जिसके कारण उसने जो Lockdown और इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज़ का शटडाउन है वो काफ़ी पहले कर दिया था, उसका असर अब देखने को मिल रहा है। और आगे भी कितने टाइम तक ये कंटिन्यू रहेगा वो टाइम के साथ साथ ही पता लगेगा। लेकिन नाइनटीन सिक्सटीज़ में भी चाइना में इकोनॉमिक प्रोडक्शन बहुत वीक था और उसका क्या रीज़न था वो देख लेते हैं। यहाँ पर चाइना में नाइनटीन सिक्सटीज़ में जो डाउन फेज गया था उसका सबसे बड़ा रीज़न था कल्चरल रिवोल्यूशन। ये पर्टिकुलर इवेंट वर्ल्ड हिस्ट्री में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कल्चरल रिवोल्यूशन चाइना में नाइनटीन सिक्सटीज़ में हुआ, जो चाइनीज़ सोसाइटी के लिए बहुत बड़ा इवेंट माना जाता है। वर्ल्ड हिस्ट्री में भी इसको बहुत बड़ा इवेंट माना जाता है। कल्चरल रिवोल्यूशन को ग्रेट प्रोली प्रोलिटेरियन कल्चरल रिवोल्यूशन भी बोला जाता है। ये 1966 से 1976, 1966 से 1976 तक चला था पीपल रिपब्लिक ऑफ चाइना में। इसको लीड किया था, इसको लॉन्च किया गया था माओ डेजोंग डेडोंग माओ जेडोंग के द्वारा, माओ जेडोंग या माओ त्से तुंग के द्वारा, जो कि चेयरमैन थे कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना के। उन्होंने कल्चरल रिवोल्यूशन को स्टार्ट करने का जो गोल है वो डिक्लेयर किया था कि इसके द्वारा हम चाइनीज़ कम्युनिज्म, चाइना में जो व्यवस्था थी, चाइना में जो प्रोसेस थी चाइनीज़ कम्युनिज्म की, उसको प्रिजर्व करेंगे और जो भी कैपिटलिस्टिक और traditional elements of Chinese society में आ गए हैं, कैपिटलिज्म का जो खतरा है उससे कम्युनिज्म को बचाना है।
और इसके बाद माओ जेडोंग के जो थॉट्स हैं वो चाइना में मेजर और डोमिनेंट आइडियोलॉजी बन के उभरे और माओ जेडोंग चाइना की सेंट्रल पावर पोजीशन में आ गए। नेक्स्ट न्यूज़ है food supply chain disruption concern. अब इस पूरे वर्ल्ड में कोविड नाइन्टीन के बैकग्राउंड में Food Supply की जो कंडीशन है वो बहुत ज़्यादा वर्स्ट हो सकती है, क्योंकि अभी डिमांड साइड का भी प्रॉब्लम है और सप्लाई साइड का भी प्रॉब्लम है। सप्लाई साइड का प्रॉब्लम है, खेतों में लोग जा नहीं पा रहे हैं, वर्ल्ड ओवर ये फिनोमेना देखने को मिला है, जिसके कारण से जो हार्वेस्टिंग है वो डिस्टर्ब हो सकती है। और डिमांड साइड का प्रॉब्लम है कि लोगों के द्वारा, लोगों की जो आमदनी है उसका जरिया, वो उसका जो प्रोसेस है, आमदनी कम हो गई है और कई लोगों की माइग्रेंट वर्कर्स की या जो लोग डेली एक्ट, वेज एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व थे उनकी आमदनी पूरी तरीके से बंद हो गई है। तो लोगों के पास एक तो पैसा नहीं है कि वो फूड खरीद पाएँ, दूसरी तरफ से फूड जो फील्ड से हैं वो सेल लोकेशन तक भी नहीं पहुंच पा रहा है, लोगों के घरों तक भी नहीं पहुंच पा रहा है। तो दो तरफा प्रॉब्लम देखने को मिल रही है इस समय, और ये एक यूनिक प्रॉब्लम है जिससे वर्ल्ड गुजर रहा है। तो World Bank के जो प्रेसिडेंट है डेविड मालपास, उनके द्वारा भी ये कंसर्न व्यक्त की गई है, labour shortage are impacting logistic and loss of jobs and income has impacted people's ability to afford food. एक तो लेबर शॉर्टेज है, उसकी वजह से लॉजिस्टिक में प्रॉब्लम देखने को मिला है, लेबर शॉर्टेज, लेबर है नहीं तो लॉजिस्टिक्स की जो एक्टिविटीज़ हैं वो बहुत तेज़ी से इम्पैक्ट हो रही हैं। इसके अलावा इनकम लॉस के कारण लोगों की फूड परचेज करने की जो एबिलिटी है वो भी कम हो गई है। तो double problem of demand and supply दोनों देखने को मिल रहा है, जिससे फूड और एग्रीकल्चर का जो क्राइसिस है वो बड़े लेवल पे पहुंच सकता है। India has received one billion dollar health sector emergency loan from World Bank. India ने अभी अप्रैल महीने में एक बिलियन डॉलर का लोन लिया है World Bank से। अब यहाँ पर World Bank की बात की गई है तो हम World Bank के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं इसका बैकग्राउंड। World Bank एक इंटरनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है जो लोन्स और ग्रांट्स प्रोवाइड करता है पुअर कंट्रीज़ की गवर्नमेंट्स को, सो that वो अपने कैपिटल प्रोजेक्ट्स को कंप्लीट कर सकें। इसके मेनली दो इंस्टीट्यूशंस हैं, एक है IBRD International Bank for Reconstruction and Development और दूसरा है इंटरनेशनल डेवलपमेंट एसोसिएशन। ये दोनों ही World Bank ग्रुप का पार्ट हैं। तो World Bank की अगर हम बात करेंगे तो World Bank में केवल दो ही ये इंस्टीट्यूट हैं, एक IBRD, दूसरा IDA, International Bank for Reconstruction and Development और इंटरनेशनल डेवलपमेंट एसोसिएशन। इसको स्टैब्लिश किया गया था 1944 में, 1944 में, और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? इसका हेडक्वार्टर है वॉशिंगटन डीसी में। World Bank ग्रुप की अगर हम बात करें तो World Bank, आ, इससे पहले देख लेते हैं, World Bank की जो मेंबरशिप है वो 189 कंट्रीज़ है एज ऑफ नाउ। आज की डेट में 189 कंट्रीज़ मेंबर हैं World Bank के, यानी कि World Bank जिसमें दो कंपोनेंट है, IBRDA और IDA।
World Bank अगर हम ग्रुप की बात करें तो इसमें पांच ऑर्गेनाइजेशन है इंटरनेशनल लेवल के, पांच इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन हैं और इसका पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन इसको World Bank को बोलते हैं। ये पांच ऑर्गेनाइजेशन है। एक तो दो ऑर्गेनाइजेशन World Bank के हो गए, International Bank for Reconstruction and Development IBRD, दूसरा इंटरनेशनल डेवलपमेंट एसोसिएशन, तीसरा है इंटरनेशनल फाइनेंस कॉरपोरेशन जो कि प्राइवेट सेक्टर आर्म मानी जाती है World Bank ग्रुप का, चौथा है मल्टीलेटरल इन्वेस्टमेंट गारंटी एजेंसी और पांचवा है International Centre for Settlement of Investment Dispute. तो जब भी क्वेश्चन आए कि World Bank में कौन से इंस्टीट्यूट हैं तो केवल दो इंस्टीट्यूट ही हैं World Bank में, दो ऑर्गेनाइजेशन है आईबीआरडी और आईडीए, आईबीआरडी और आईडीए, और World Bank ग्रुप में बाकी तीन मिला के टोटल इंस्टीट्यूशन पाँच हो जाते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है बिजनेस पेज पे, NBFC gets 50,000 crore liquidity booster. ये हमने फर्स्ट पेज पे ही देख लिया है। ये जो बैंक के द्वारा पैसा दिया जाना है NBFC को, इसमें बैंक इन्वेस्ट करेंगे funds targeted long term repo operation के द्वारा और ये इन्वेस्टमेंट ग्रेड बॉन्ड्स में ही पैसा लगाया जाएगा। Investment grade bonds, commercial paper और नॉन कन्वर्टिबल डिबेंचर्स जो भी NBFC होल्ड करता है उनमें पैसा लगाया जाएगा और NBFC में जो लिक्विडिटी की कंडीशन है वो इम्प्रूव की जाएगी। इसमें से पच्चीस हज़ार करोड़ NABARD के लिए, और इसमें जो डेटा है कितना अमाउंट किसको दिया जाएगा ये इंपॉर्टेंट नहीं है, बट किस मैकेनिज्म के थ्रू दिया जा रहा है ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Targeted long term repo operation. NBFC and housing finance companies are facing liquidity pressure since banks have not extended any repayment moratorium to these entities. बैंकों के द्वारा जो मोरेटोरियम की कंडीशन थी तीन महीने की, वो NBFC को या हाउसिंग फाइनेंस कंपनीज के लिए एक्सटेंड नहीं की गई, जिसकी वजह से यहाँ पर लिक्विडिटी की प्रॉब्लम और ज़्यादा बढ़ गई थी। और अब इस पैकेज के बाद थोड़ी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व होने हो सकती है। तो ये था आज के न्यूज़ आर्टिकल्स। आई होप कि आपको पसंद आया होगा, और अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट भी कीजिए। Thanks for watching.